राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है नसीहत। हेलो माँ, कैसी तबीयत है तुम्हारी? ठीक हूँ बेटा, बस थोड़ा घुटनों का दर्द बढ़ गया है, तो फिर डॉक्टर को दिखा लो ना। लाओ भाभी को फोन दो, मैं बोलती हूँ। जैसे ही कमला जी के पास खड़ी उनकी बहू आरती को फोन पकड़ाया, बिना कुछ सुने ही आरती की ननद माही ने बोलना शुरू कर दिया, भाभी थोड़ा ध्यान माँ का भी रख लिया करो, घूमने फिरने से थोड़ी फुर्सत मिले तो माँ को डॉक्टर से तो दिखा लो, बेचारी कुछ कहती नहीं तो कम से कम आपको तो समझना चाहिए ना। अगर आप लोगों से माँ का इलाज नहीं करवाया जा रहा है तो साफ साफ बोल दो, मैं ही दिखा दूंगी अपनी माँ को। ननद के ताने सुनकर आरती की आंखें झलक आई। आरती अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती थी घर और परिवार संभालने की। अपनी सास कमला जी का भी बहुत सम्मान करती थी। जब से ससुराल आई थी तब से ही देख रही थी कि कमला जी को घुटनों के दर्द की समस्या है। उनकी दवा भी लगातार चल रही थी। अब हल्की ठंड आते ही कभी-कभी दर्द थोड़ा बढ़ जाता है। कमला जी का बेटा विशाल अपनी माँ का पूरा ध्यान रखता था, उनकी हर जरूरत को पूरा करता था, लेकिन काम की वजह से घर पर कम ही समय बिता पाता था। कमला जी की दवाइयाँ वगैरह लाने में कभी कोई देरी नहीं करता था, लेकिन फिर भी विशाल की बहन बार बार कभी अपने भाई को तो कभी अपनी भाभी को माँ की देख रेख और ध्यान रखने पर नसीहत देती रहती थी। कुछ दिनों से कमला जी की तबीयत कुछ खराब चल रही थी। जैसे ही उनकी बेटी को पता चला, वह दनदनाती हुई अपने मायके पहुंच गई। आरती अपनी सास के पास ही बैठी थी। माही आते ही अपनी माँ से लिपट गई। माँ, हो गई ना आपकी तबीयत खराब? मैंने कितनी बार कहा है भाभी से कि माँ का ध्यान रखा करो, लेकिन इन्हें तो कुछ परवाह ही नहीं है। माँ, मैं आज ही आपके दामाद से कहती हूँ, शहर के सबसे बड़े डॉक्टर से अपॉइंटमेंट ले ले। भाभी, आपको माँ के खाने पीने और दवाइयों का ध्यान रखना चाहिए। आप इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हैं? आप और भाई को तो फुर्सत ही नहीं मिलती कुछ करने की। जब से माँ की खबर सुनी है मेरा दिल बैठा जा रहा है। आपको क्या पता माँ को बीमार देखकर मेरे दिल पर क्या बीत रही है। तभी दरवाजे से विशाल अपनी माँ की दवाइयाँ लेकर अंदर आया। उसने अपनी बहन की सारी बातें सुन ली थी। बहन की बातें सुन भैया दंग रह गया। अपने भैया को देखकर माही चुप हो गई, लेकिन विशाल बोला, दीदी हमें पता है आपको माँ की चिंता है, लेकिन थोड़ी चिंता अपने सास ससुर की भी कर लिया करो।
आज जब मैं अपनी माँ की दवाई लेने गया था तो मैंने देखा बेचारे आपके सास ससुर सरकारी अस्पताल के चक्कर लगा रहे थे। उनका शुगर लेवल काफी बढ़ा हुआ था और आपकी सास तो एक पैर से अपाहिज है, फिर भी आप लोग उन्हें अकेले अस्पताल भेज देते हैं। मैंने हाल चाल पूछा तो बता रहे थे कि जीजा जी को काम से फुर्सत नहीं और आपको अपनी सहेलियों और किट्टी पार्टी करने से वक्त ही नहीं मिलता। दो वक्त का खाना भी नौकरानी बनाकर जाती है। खाए तो ठीक, ना खाए तो कोई पूछने वाला भी नहीं है। आरती तो फिर भी सारा दिन माँ के पास ही रहती है और उनका बहुत ध्यान रखती है और माँ सिर्फ आपकी ही नहीं हमारी भी है और मुझे अपने कर्तव्य अच्छे से याद है। अगर आपको लगता है कि हम माँ का ध्यान नहीं रखते तो एक बार माँ से ही पूछ लो। कमला जी से भी रहा नहीं गया और वो बोल पड़ी, माही विशाल सही कह रहा है, तेरे भैया भाभी अपनी तरफ से कोई कमी नहीं रखते। अब इस बुढ़ापे में हारी बीमारी तो लगी रहेगी, इसके लिए किसी को दोष नहीं दे सकते हम। तेरी भाभी तो हर समय मेरे आगे पीछे घूमती रहती है, पर मुझे ये जानकर बहुत दुख हो रहा है कि तुझे मेरी इतनी चिंता है और जिनको तुझे सेवा करनी चाहिए उनको तू तो पूछती भी नहीं। जिस तरह मैं तेरी माँ हूँ वह भी तो किसी के माँ बाप है। तुझे तो अपनी भाभी से सीखना चाहिए कि घर के बुजुर्गों का ख्याल कैसे रखना चाहिए। अपनी माँ और भाई की बातें सुनकर माही की गर्दन शर्म से नीचे झुक गई। आज उसकी सच्चाई उसके मायके वालों के सामने आ गई थी। विशाल ने ही अपनी बहन को सच्चाई का आईना दिखा गया। उस दिन के बाद माही ने अपने भैया भाभी को हिदायत देना बंद कर दिया और खुद भी अच्छी बहू बनने की कोशिश करने लगी। दोस्तों, ये बात बिल्कुल सच है कि सामने वाले को नसीहत देने से पहले उस इंसान को खुद अपनी तरफ झांक लेना चाहिए, अपने आप को उस जगह पर रख के देखना चाहिए कि खुद कितनी वफादारी से अपने कर्तव्य निभा रहे हैं। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय हमें comment करके जरूर बताना। धन्यवाद।